सपने में बहते हुए पानी को देखना शुभ माना गया है। यह पर यह निर्भर करता है कि इंसान ने अपने सपने में किस प्रकार के पानी को देखा है। अगर व्यक्ति सपने में स्वच्छ बहता हुआ पानी देखता है तो उसे अत्यंत ही शुभ माना गया है और यह सपना भविष्य में कई सारे शुभ संकेत हमें प्रदान करता है। पर अगर इंसान सपने में गंदा पानी बहता हुआ देखता है तो इसे अत्यंत ही अशुभ माना गया है। इन्हीं सब सवालों के जवाब आज हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं। इस बार की तरह हम आपको कुछ उपाय भी बताएंगे जिनका उपयोग करके आप अपने शुभ सपनों का फल जल्दी प्राप्त कर सकते हैं और किसी अशुभ सपने के प्रकोप से बच भी सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि सपने में बहता हुआ पानी देखना हमारे लिए शुभ होता है या अशुभ होता है। दोस्तों, पूरा वीडियो स्टार्ट करने से पहले, आगे बारे में जानने के पहले आप से एक छोटी सी विनती है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पुराने जुड़े हुए हैं तो दोस्तों आपसे एक छोटी सी विनती है कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए कि आपको कैसे सपने आते हैं। शास्त्रों के अनुसार सपने में बहता हुआ पानी देखना अत्यंत शुभ माना गया है, पर एक बात का ध्यान रखें कि पानी साफ और स्वच्छ होना चाहिए। अगर आपने साफ पानी बहता हुआ देखा तो हो देखा हो तो अत्यंत ही शुभ होता है और यह इस बात की ओर संकेत होता है कि भविष्य में यानी आने वाले समय में आपकी कोई ऐसी इच्छा जो काफ़ी वर्षों से पूरी ना हुई हो, उसके पूरे पूर्ण होने का समय आ गया है और जल्दी आपको धन लाभ के अवसर भी मिलने वाले हैं। बहता हुआ साफ पानी सपने में देखना इस बात का भी संकेत होता है कि जीवन में आ रही बाधाएं, परेशानियां और कष्टों से आपको मुक्ति मिलने वाली है और ईश्वर की कृपा से आपके और आपके परिवार में सुख शांति का आगमन होने वाला है। अब चलते हैं इसके उपाय की तरफ कि इसका उपाय क्या है। अगर आपको अपने सपने में बहता हुआ साफ पानी दिखता है और आपको चाहिए कि किसी नदी किनारे जाकर जहां साफ सुथरा पानी बहता हो वहां पर एक केले का पौधा लगाएं। ऐसा करने से भविष्य में शुभ फलों की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, इस उपाय को करेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी शुभ फल प्राप्त होंगे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नंबर दो बताते हैं सपने के बारे में कि सपने में समुद्र का बहता हुआ पानी देखना अत्यंत अशुभ माना गया है। यह इस बात का संकेत है कि आने वाले समय में आपको मान सम्मान समाज में खराब हो सकता है। अगर आपने समुद्र का बहता हुआ पानी सपने में देखा है तो आपके मान सम्मान को हानि पहुंच सकती है और कार्यस्थल में या व्यापार में वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, जिसके कारण आपको काफ़ी अधिक मानसिक तनाव होगा और आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में भी जा सकते हैं, इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता है। आर्थिक हानि की संभावना बनती है इस सपने को देखने के बाद। आपको ज़रा भी भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। हमारे द्वारा नीचे बताए गए जो भी उपाय हैं उनको अगर आप भविष्य आने वाले सपनों के बारे में, भविष्य में जो भी समस्याएं आने वाली है उनसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो इन उपाय को कर लीजिए। चलिए अब बात करते हैं उपाय की तरफ। अगर आपको सपने में समुद्र का पानी दिखता है तो आपको चाहिए कि गुरुवार के दिन एक पीले नींबू पर अपना नाम लिखकर अपने सर से घड़ी की दिशा में 21 बार घुमाएं और इसे लोहे की चाकू से चार टुकड़ों में काट कर चौराहे पर रख कर आ जाएं। तो इससे आप पे जो आने वाले खराब सपने हैं उनकी दृष्टि नहीं पड़ेगी और आपका काम बन जाएगा। नंबर तीन पे बात करते हैं, सपने में बारिश के पानी को बहते हुए देखना कैसा होता है। अत्यधिक शुभ माना गया है। यह सपना हमें कई सारे शुभ संकेत देता है। इस सपने का अर्थ है कि भविष्य में आपको कई सारे शुभ समाचार मिलने वाले हैं, जिसके कारण आपके और आपके परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा और आप में एक नई सकारात्मकता ऊर्जा, पॉजिटिव ऊर्जा का संचार होगा। जो भी इंसान अपने सपने में बारिश के पानी को बहता हुआ देखता है और तो उसके करियर या फिर उसके व्यापार में उसे अपार सफलता मिलने वाली है और धन के आगमन का निवास होने वाला है, उसमें वृद्धि होने वाली है। इसका उपाय क्या है, बात करते हैं। जो भी इंसान अपने सपने में बारिश का पानी बहते हुए देखता है उसे चाहिए कि मंगलवार के दिन तीन मुट्ठी काले तिल किसी साफ सुथरे बहते पानी में प्रवाह कर दे। ऐसा करने से भविष्य में प्रगति और उन्नति के प्रबल योग कुंडली में बने रहते हैं। तो दोस्तों।